बुलिया भारत माता की जै भारत माता की जै मंचपर उपस्तित परमादर्णिय माता जी आरतिय जन्ता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष आदर्णिय जगत प्रकाश नडड़ा जी आदर्णिय बावी जी डॉक्टर मलीका नडड़ा जी सन्मानिय शिवप्रकाश जी चंदरशेखर बावनकुले जी हमारे साथी सुधिन मुन्गंटिवार जी सभी यहां पर उपस्तित गायत्री परिवार के पदादिकारी और सदस्यगण सभी उपस्तित यागनिक माताय बहने और बंधू मैं गायत्री परिवार का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं कि इस अतिभव्य अश्वमेध यद्ने के लिए उन्होंने महाराष्ट की भूमी को चुना ये भूमी छत्रबती शिवाजी महाराष्ट की भूमी है ये वीरों की भूमी है ये संतों की भूमी है प्रभू श्री राम जी ने जहां अपने वनवास काल में सरवाधिक निवास किया वो ये महाराष्ट की भूमी है और एक बहुत बड़ी संत परंपरा का निर्वाह करने वाली ऐसी ये महाराष्ट की भूमी है जहां पर जोतिर लिंगों का भी वास है और जहां पर शक्ति पीठों का भी वास है ऐसी इस धूमी पर आज याश्वमेध यद्न्य संपन्न हो रहा है हम सभी जानते है अधरणिय परंपूजनिय पंडित श्रीराम शर्मा जी और गायत्री परिवार ने यज्य की परंपरा को फिर एक बार वैश्विक स्वरूप दिया और उसी के चलते आज हमारी सनातन संस्कृती और हमारी यद्न्य की संस्कृती जो पूर्ण रूप से विज्ञान पर आधारित है और विश्वशांती की कामना और मनुष्यों को उत्तम आचरण मिले इस प्रकार की कामना जिसके माध्यम से होती है ऐसे इन कारियों को आज विश्व तक पहुचाने का काम गायत्री परिवार ने किया है और मैं ऐसा मानता हूँ कि हमारी संस्कृती में गायत्री परिवार का जो योगदान है वो बहुत बड़ा है जिसको हम आख नहीं सकते इस प्रकार का ये योगदान है मैं इसलिए उन्हें बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ और ये यग्यतों सभी के लिए है हमने सभी के शांती की कामना सभी के मंगल की कामना की है हम बदलेंगे तो देश बदलेगा ये हमारा मंत्र है और उसके साथ साथ सभी को नशा मुक्त करने का भी अभियान यहां पर चल रहा है मेरा विश्वास है कि हमारे प्रधान मंत्री श्री णरेंद्र मोदी जी ये जो 2047 के विक्सित भारत की बात करते है उस विक्सित भारत में विक्सित सांस्कूरतिक योगदान में गायतरी परिवार का सबसे बड़ा योगदान होगा ये मैं आज के इस मोके पर कहता हूँ आप सभी को बहुत-बहुत नमन करता हूँ और गायत्री मंत्र के साथ अपने शब्दों को विराम देता हूँ ओम भुर्भुवस्वह तस्यवित्र वरिन्यम धर्गो देवस धीमई धीयो योना प्रचो दयात धन्यवाद जे हिन जे महाराक्र जे भारत जे सनातर